हेड कॉंस्टेबल पुश्पा सिंख और कॉंस्टेबल संतुश शर्मा जिनोंनों मिलकर पाप का सर्वनाश किया शहर में अमन और शान्ती कायम थी पर कहते हैं ना जहां अचाई है वहां बुराए भी जहां भगवान है वहां शैकान भी जहां हेरो है वहां विलन है और इस कहानी का विलन है ऐसे चुब बुल बुल पांडे बेस्थाना कॉंपेडिशन जीतने के लिए घटिया बन के हद्ध पार कर रगए अपने ठाने में आये, सारे केस महला ठाने में भीजवा देने की घटिया चाल चली, फिर वे महला ठाने वालों ने हार नहीं मानी, ये लड़े और जीते, आखिरकार बेस्थाना कॉंपेडिशन के ट्रॉफी इनहीं के नाम हुई, जिनकी जिन्दगी का बस एक ही नारा, सत्य में वजयते ही, सत्यमें वजयते ही, क्ये बच finger बहें लगी बहत बघ्या बहुते जला का यह विजवाब में कश्म से एक और, बोलो अगानी और-ढर सनौ फ़ार में सीह no और, पेग, तेग एक और, पेग अच्छा, एक पेग, एवद नाम, सुना, रेस्पेक्ट राइटर, यह अपना साभ के लिए एक पेग बना हाँ, बिल्लू बिल्कल, अभी बना करेता हूँ बिल्लू बाई, सच बोलू, क्या है कि आपकी नही कहाने बहुत अच्छी है, कस्साम से, बहुत अच्छी है लेकि सच्छी नहीं है एक बाई समझ में यह नहीं आ रही कि अभी तक एक कॉंपूटिशन हुआ नहीं इन थाने वालों ने प्रफी जीती केसे राइट कर दिया राइट? राइट? राइट का मर्राबर बोला करश्मा सिंग हम आपको सस्पेंड करते है कानी वी गरबड़े रही रही नहीं एक और हमने हमना इप यह इदा पहला इसकातम तो कर लो यार एक और सब निकालाना तो इस गिलास में दुबो दुबो के मारूंगा अरे यह कहानी इंटरवल टक टक ही है यह जो कॉंपिडिशन है यह अपना मैला पुलीस था नहीं जित देगा कैसे? कैसे? बोलो बोलो, बोलो कैसे क्या बता? काली खुपडी में आया, बोल दिया बहुत ज्याद हो कि अब बस करो प्लीस बस करो एक और एक और बात याद आ गई है हम यह धरुका काम कर रहे हैं जहांबे एक किसी को पताने होनका चैहिए Present कि दूप नहीं तो मेरा बिल्लु काए प्लिशन ख्या समस इतना मज़ा में लाइफ में देखते हैं एक बल दर्वाज़ बंद रहे हैं अधर कुल अधर दर्वाज़ इसी निकुलू ना हाँ दिल्लो भाई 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 सब्सक्राइब आप नहीं है हाँ हम ही हैं मैं किसे मानू मानलिया मानलिया आप यह हैं मडम अचा हूँ आए यहां मैं आपको ही याद कर रहा था वो मेरी कहानी रिशिष तक पहुंची है तो आप उसको एंट तक पहुंचा दिए यह मेरी मदद कीजिए यहां के बद्लू सुनो सुनो मदद हमको चाहिए तुमारा समझ दो आपको यह हम नहीं करेंग ऐसे, वही नहीं सकता, हम आपको मदद करेंगे, क्यों नहीं करेंगे? लेकिन आप ऐसे, राइट लेफ मत हो, मैं फोकस नहीं कर парारा हूं, आप सिधें खड़े रूना Nolan. एक सेकंद अब ही तुम्हारा फोकस हो गार। अब ही सीधा दिख रहा है न हम तुमको हाँ अब तुम सुनो हमारा बात अब जो हम तुमसे कहना चाह रहे है न बिल्ले यह हमारे ले बहुत मैत्वपून है तुमको क्या करना है न अब जो भी रिपोर्ट जो भी एफाई आर जो भी कंप्लेन आएगा न थाने में तुम प्रेए मैसा करो अन नहीं तो द रहे हैं नहीं तो यह अधुए। आइट दीन वेडियो मैं यह हों देखो हम थाने में भैटकर हम यह धारु काम कर रहे हैं किसी को बतानी होना चुछेह जो किसी को बतानी यह कर दो एडाहे हम तोड़ेंगे हम तोलेंगे हम तोलिको अगर तुमने हमारा बात नहींमत एक तोल्गें ना बिल्ली कि अब要 टोड़ें । में और यहा पता चल गए तो तो भी तुम थाने से आउट हो जाओगे, अब तुम्हारे उपर है कि तुम्हें किसका वफादारी में शहीद होना है, ये मैडम सर्क इनका साथ देना है, हाँ? तो दिन भर जजबातों को खोकली पीपरी बजाती रहती लेकिन ठाने के लए कुछ नहीं करती है, या फिर हमारे लिए, जो सर्फ इस महिला पोल स्थाना के लिए निवलकी शफुर, महिला महिला पोल स्थाना के मान apartment. हम अपने महिला पोल स्थाना को नंबर 1 पे देखना चा समझ गए हां हां समझ गए दो घंट में चड़ाई थी जादोगर्णी ने दो मिनिट में उतार दी अब फिर से चड़ाने पड़ेगी किदर है कि यही फाइल चाहिए थी ना जैन मैंडम से जैन मैंडम से जैन मैंडम से पुष्पा जी जैसी करिश्मा सिंग आजाए उन्हें हमारे कीबिन में भीज़ दीजिए का आप ही ने उन्हें सस्पेंड किया था ना मैंडम से बहुत आ रहे हैं उनकी हम सब की भी यही आलत हैं बहुत याद आ रहे हैं करिश्मा जी की यही तो मुश्किल होती है रिष्टों की इतने पास है दूर जाकर ही पता चलता है ऐसी कोई बत नहीं पुष्पा जी वो बस हमारे जबान से निकल गया था उमीद करते हैं कि अब आप थाने में कंप्लेंज आने देंगे और उनकी प्रॉपर एफा यार भी लिखेंगे केट बैक टुवक चन्त मैडम जी चल अंदर और मैं तुझी छोड़ू की नी अरे मैडम मेरा कोट खट जाएगा मैं कहीं नहीं जा रहा हूं आय हाय दीदा दिलेरी तो देखो इसकी अपने किये का कोई भी पस्तावा निये से मैडम आप इसे छोड़िया कर नहीं जेल में डाल दीजे इसको इसके तो रोहू मच्छी की तरह चुकड़े चुकड़े कर देने चाहिए एक मिनिट आप प्लीज आप प्ली मैडम मेरी मार्केट में मच्छी की दुकान है ये दरिंदा आया और मुझसे किस मांगने लगा हूं मुझे लगा कि ये फिश मांग रहोगा ये गलती से फिश की जिगा किस बोल गया है फिर मैंने कान लगा कि ध्यान थे सुना ये तो कमीना किसी ही मांग रहा था मैडम आप थोड़ा तो अपनी चॉइस का ख्याल रखते हैं आप बिलकुल सही ना यार मतलब कोई संतो जी से सुन्दर होती तो समझ में भी आता कहां पास रह थे यार तो क्या मतला मैं तुम्हारा क्या मैं सुन्दर नहीं बहुत ज्यादा सुन्दर है इनका उकात नहीं आपसे चुम्मा मांगने का अरे मैडम मैं तो रुमाल पे किस मांग रहा था और देखिए मैं औरतों का बहुत सम्मान करता हूँ और उसी मान सम्मान से मैंने इनसे इस रुमाल पे किस मांगी पुछ लीजे इनसे पर मांगी तो मांगी मैडम छेडा ना बंद कर दीजी आप इसको छोड़िये गा नहीं इस केकड़े के अलाद को हाँ प्लीज चिलाना बंद करिये आप तो भाई साब अच्छे से शरीफ घर के पड़े लेके आदमी लगते हैं आपने इनसे केस मांगी ही क्यों देखिए मुझे इस रुमाल पे एक महिला के चुम्बन का निशान चाहिए वो तो किसी भी महिला का होगा चलेगा मगर एक बात बताएए आपको क्यों चाहिए किसी भी महिला का रुमाल पे किस ताकि मैं खुद को कानून की नजरों में एक धोके बाज चरित रहीन और भ्रष्ट पती साबित कर सकूँ हैं? और मेरा किसी और औरत से भी संबंध है ये भी साबित हो सके तभी तो मेरी बीवी मुझे तलाग देगी मैडाम क्या? एक मिनिट एक मिनिट क्या बकवस किये जा रहे हो देखे आप चाहें जो काईए लेकिन इस रुमाल पे किस देती जिए हम? मा? बट देखी जो हम देखे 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 आप लोग इतनी सारी माइलाए हैं एक किस कर देंगी तो बहुत महरबानी हो जाएगी आप ही कर दीज़ाए एह महासेनद थोड़ा दूरी रहना पहलमान अपनी एमोसन को थोड़ा काबू में रखो रदो पता रहे हो बहुत ख़ड़ाब अदमी है हम मैं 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 करूँ एक मिनिट आप आप शांती से बताइए आपकी प्रॉब्लम क्या है अगर आप अपनी मैरिड लाइफ से खुश नहीं है और अगर डिस्टर्ब्ड है तो इसका सेलूशन डिवोर्ष तो नहीं है आप अपनी बीवी से बेट कर बात करिए डिस्कास करिए आम शौर सब कुछ ठीक हो जाएगा नहीं ऐसा कुछ खास बड़ा प्रॉब्लम नहीं है मैडम तो इसा खास छोटा प्रॉब्लम क्या है नहीं हमारी मैरिड लाइफ तो बहुत अच्छी चल रही है बाई दवे हम लोग एक दूसरे के साथ एक्स्ट्रीमली खुश है अमा तो प्रॉब्लम क्या है सबकुछ अगर इतना सही से चल रहा है अपनी पत्ने के साथ तो फिर तला क्यों चाहिए यहां हमारे लला जो है उसका जी डिलक्स देखें मैं अपनी पत्नी पलवी से इसलिए डिवोस लेना चाहता हूं ताकि उसको मुझसे आजादी मिल जाए मुक्त हो जाए इस वैभाईक जीवन के बंधन से और फिर से भई हसती खेलती चुल बुल चंचल पलवी बन जाए जो वो शादी से पहले हुआ करती थी मैं जाए जो एसा ही देखना चाहता हूं जैसा मैं उसे शादी से पहले मिला था शेखर यह तो बहुत अच्छी बात है कि तुम अपनी बीवी के बारे में इतना सोचते भी हो लेकिन हम अब भी यह समझ नहीं पा रहे हैं कि तुम उन्हें छोड़ना क्यू चाहते हो तेखो अ चोटे-मोटे एफर्ट्स की जरूरत है आप घर के काम में उनका हाथ बटाईये ताकि उन्हें मदद मिले मैडम सब कुछ किया वो भी करके देख लिया आपको पता है जब मैं किचन में जाता हूं तुम इचे किचन से निकाल देती है यह बोलके कि तुमें किचन का काम नह जब मैं बच्चे समालता हूं तुम छीन लेती है कि तुम बच्चे नहीं समाल सकते तो इक काम कीजेना आप सट्टू के पराठे बनाएए बहुत आपको बहुत आसाने बनाना में आपको सिखाओंगी संतू रखे शीर हम को जभी कई खिला यह सब्यण खिला है सट्टू एक काम करिये, आप प्रोफेशनल हेल्प लिजे, एक मेड, एक नैनी, एक ज्राइवर रख लिजे, ताकि सारा काम जो है गहर का वो लोग करेंगे, और आपकी बीवी बहुत फ्री हो जाएगी, उनका सारा टाइम आपके लिए होगा, अरे वो भी ट्राइ किया मेडम, सब कु कर लेती ना, उसे तसली नहीं मिलती मेडम, का बात कर रहें भया, इसा थोड़ी होता है, कोई भी अगर अच्छा काम करेगा, तो कोई मालिक उसको कहा है निकालेगा, अरे लेकिन मेरी धरम पतनी के साथ ऐसा ही होता है, सर, आपको विश्वास नहीं हो रहा ना, आप कोई मेरे घर बेज़ के देखिये, एक दिन के अंदर अगर उसने उस मेड को ना निकाल दिया ना, तो मेरा नाम शेकर तहीं है, एक दिन? अब तो हम भी जानने में इंट्रेस्टे नहीं कि आपकी बीवी को आखिर प्रॉब्लम क्या है, ट्राइ करके देखते हैं, एक काम करते ह हम आपके घर लोग बिजवाते हैं काम करने के लिए, पुषपा जी, जी मैडम से, आप बनेंगी काम वाली बाई, अब हमारी तब यह थोड़ी ठीक नहीं है, आपका रिटार्यमेंट कब दियो है, एक दिन के लिए जाना है ना, कर लेंगे, गुड, संतो शर्मा, आप बन जानेंगे ड्राइवर, एक दिन के लिए यह तीन होएंगे आपके घर काम करने के लिए, फिर देखते हैं आगे क्या समझ में आता है, हो जाएगा ना, जी मैडम से, पल्लू, पल्लू, क्या है शेखर, मैं यहाँ हूँ, क्या हुआ हूँ, क्या हूँ अवाज लगा रह हू पता है ना, सुबह-सुबह मुझे कितना काम होता है घर बे, बोलो, क्या हूँ, पल्लू, मैं तुम्हारे लिए एक सप्राइज लाया हूँ, क्या सप्राइज है, शेकर, जल्दी बोलो, मुझे बहुत काम है, राम-राम-मलकेन, हमरा नाम जो है न, वो चमेली है, और हम जो अलेकुम मिमसा, हमारा नाम अब्दूल, हम तुम्हारा नया ड्राइवर हो ना, आमी पिंकी, तुम्हारा नैनी, ओ माइग गॉड, उड़ी बाबा, है देया, का हुआ, रिलाक्स, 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 इनकी एक्चुली यह आदत है, थोड़ा सा लाउड रियाक्त करती ह आप लोग घबरा यह मत है, क्या हुआ पलू, शेकु तुम जानते हो ना, इन सब को लाने की क्या ज़रूरत थी, घर का सारा काम तुम्हें कर लेती हूँ ना, हाँ, मैं जानता हूँ, लेकिन पलू, अभी मैं चाहता हूँ कि तुम्हें थोड़ा आराम मिले, अब थोड़ लेकिन वेकिन कुछ नहीं, आज से घर के सारे काम ये लोग समा लेंगे, और तुम सिर्फ वही करोगी, जो तुम्हें पसंद है, ओ माइ गॉड, अपकी हो लो, शेकु इतने साल से तुम्हें ये भी नहीं पता चला कि मेरी पसंद और ना पसंद क्या है, तुम्हें पता है मुझे घर का काम करना पसंद है, सबका ख्याल दखना पसंद है, फिर भी तुम्हें अरे पर मैडम, वो तो आप हमेशा करती आई है ना, एक तो दिन हमको भी तो मौका दीजिए आपकी सेवा करने का, फिर आराम सित्य कीजेगा आपको हमना जरूत है का ना ही, आपको अच मैरी खातिर पल्लू, फ्लीज ओमाइगोड, अब का हुआ, मेरी दाव! मेरी दाव! यह हमेशा ऐसे हि करती है ओमाइगोड, हाई डाईया, का हुआ? यह तीको कितना कंच रह यहाँ आपर इंधायन आरा तुम्हे? हमें दो, हम कर लेंगे, हम कर रहे हैं न, मैडम? हम कर लेंगे हैं हम कह रहे ना ओ मैं गॉड़ी पापा क्या गॉंडो गॉल किया ऐसे कॉन लीज बानता है ये दिखो मैं तुम्हें दिखाती हूँ पॉर्फेक्ट देखा चलो बेटा देर हो रही है ये औरत का मोहत समोसा है समस्या है मैं आपा कर देख कर चलाओ ना अब ही ठोक देते अलामिया के पास चाड़े का बहुत चाड़ा इसको आगे से राइट ने ने लेफ्ट लेफ्ट रुको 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 तुम्ते ने होगा मैं इह चला ले जियो यह इस परफेक्ट इसे चलाता है गारी ओमैगो है थे यह का हुआ यह क्या पर नहीं आप यह तो हम चाय का स्वाद देख रही वा यह क्या है यह तो चाय है अरे कितनी उबाल दी है यह देखे अब यह का है इसे टी कलर चार्ट कहते है देखे इस शेड की होती है चाय ब्राउनिश वाइट हाँ इस शेड की चाय पसंद है मुझे और आपने तो पूरी चाय ही जला दी आप रहने ही दीजे मैं खुद बना लोगी तो कैसी रही बहुत बुरी मेडम सर इनकी मोहतारमा बहुत इज़त से बेज़ती करती है ऐगर वाइफ को इतना सारा काम खुद करना है माडम सर तो मैं तो बहुत ही बूरी वाइफ साबत होँगी नहीं सन्थ जी नहीं आपसे जिसका साधी होगा ना संथा काम स्पुद से करेगा सवभाग होगा खुद सी मारेग ऑ ज़ाडू यवोच जाले साफ करेगा पुष्पा जी, आप इतनी चुप-चुप क्यूं है? क्या बताया आपको मैडम सर, हमारे तो भागी फूट गए है एक तरफ है इनकी पत्नी जो हर तरह से सर्वगून संपन एकदम सूपर वूमन की तरह और एक तरफ है हमारी बहुरानी करिशमा जी बरतन दोते समय तो उनको देखना चाहिए ऐसा लगता है जैसे अपरागी को दो रहे है और आटा गूनते समय तो मतलब ऐसा लगता है जैसे आटे से कौन सा सच उगलवाना चाहती है वो काश काश हमारी बहुरानी भी इनकी पत्नी की तरह होती एकदम सूपर वूमन शुक्र मना ये पुषपा जी की करिशमा से गयासी नहीं है क्योंकि जिस प्रॉब्लम से इनकी वाइफ गुजर रही है उस प्रॉब्लम से किसी भी औरत को नहीं गुजरना चाहिए मैडम मैं को समझा नहीं क्या मतला इसे कहते हैं सूपर वूमन सिंड्रोम इस सिंड्रोम में एक औरत घर की सारी जिम्यदारियां खुद उठाना चाहती है चाहती है कि सारा काम परफेक्शन से हो उसके तरीके से हो लेकिन अकेले करना चाहती है कर दो लेकिन ऐसा क्यों मैडम इसका बहतर एक्स्प्लिनेशन हमारे विमन साइकोलोजी स्पेशलिस्ट चीता चतुरवेदी देंगे देखे भाई सब का है इसका मूल कारण जो है न वह हमारे देश के अलग-अलग छेत्रों में महिलाओं की परवरीश और उनके व्यक्तित वका गलत संदचना गौर कीजेगा संतु जी मतलब सब लोग गौर कीजेगा क्या कि हमारे देश में इसा लोग सोचते हैं न कि अगर बेटी है बीवी है औरत है तो उसको परफेक्ट होना चाहिए सब को परफेक्ट बीवी चाहिए परफेक्ट बेटी चाहिए परफेक्ट पत्नी चाहिए परफेक्ट नना परफेक्ट ठीक है ना और अगर गलती से भी औरत इन सब चीज में चूप गई तो औरत खेल तुम बिलकुल ठीक कह रहे हो शेखर औरतों को पैदा होते से ही ना एक एक्जाम में डाल दिया जाता है और उस पर प्रेशर बनाया जाता है कि आपको पूरे नंबर लेकर आने इसी प्रेशर की वज़े से एक साधार और मासूम सी बच्ची बड़े होते होते परफेक्शनिस्ट बन जाती है आपकी बीवी पल्लवी की तरह अफसोस कि आपकी बीवी भी इसी बीमारी का शिकार है इसमें उनकी कोई गल्ती नहीं है बस उन्हें परवरिश ही ऐसी मिली है तो क्या मुझे उसकी परवरिश फिर से करनी पड़ेगी नहीं नहीं हमारा वो मतलब नहीं था आप आ गए हैं न यहां हम कुछ करते हैं पर माडम सर इनकी प्रॉब्लम हम लिखेंगे क्या क्योंकि इनकी जो प्रॉब्लम है वो लेगली किसी भी आग्यूमेंट डिस्प्यूट या क्राइन के कैटेगरी में नहीं आती है मिसिंग रिपोर्ट की कैटेगरी में डालेंगे हम इनका केस जहां एक औरत अपनी जिन्देगी के जिम्मेदारियां उढ़ाते उठाते इनमें इतना ज़ादा खो गई है कि अब हमें उसे ढूनना पड़ेगा मिसिंग रिपोर्ट करिश्म में अडम को बताना पड़ेगा अब अपरादियों को सजा सुनाई जाएगी बिना वर्थी के ये बिल्ला कहा रह गया प्रूंपर करें निया है। वहाँ हाँ I'm below the spy हुँ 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 तुम्हाई मैड़ा के सासू मैड़ा मैडम मैडम समझ के समुद की इस आक शे ना पूरा देखने रहा है वो दर्जी ना जल्दी जल्दी में एक आख ना अधी काट डी इसली एक फैंसी ड्रेस कॉंपडिशन चल ला है या पे फैंसी ड्रेस कॉंपडिशन तो मैड़ा ही तुगा मैडम मैं नहीं छोटा बॉंड आया हो तो कुछ ना कुछ बॉंड गई जाओंगा मैडम क्या करें चाभी गुमाना बन कीजिये पुरा लखनाओ आपके स्टाइल को जानता है पहचानता है तुरंट पहचानले गा वह बन कीजिये आप घॉपा होका यह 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 तोपा होका तुमारी मया के सासू मया चुरन होका दरोगाची तो बहुत देखे पर तुमसा नहीं देखा यह सब डायलोग नहीं चलेंगे जिको आपने जिस हिसाब से गेट अप लिया है ना उस हिसाब से डायलोग लीजिए ना जैसे जैसे कि आपने बगड़ी पेनी है तो लोटा एके, चटनी हो गे, तेरी सयाती मोडू माई बाईया पकड़ तम बहुत देखा तुम सा नहीं दे जढ़ी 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 जढ झाल